Hello friends, welcome to my channel. आज हम डिज़ाइनर flaredkurti बनाएंगे। तो इसके लिए हमने तीन मीटर फैब्रिक लिया है और इसकी वेड्थ है फोर्टी फोर इंच। सबसे पहले हम टॉप पार्ट की cutting करेंगे। इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड में रखा है। ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है। और फोर फोल्ड की विड्थ ट्वेल्व इंच है और टॉप पार्ट की लेंथ फिफ्टीन इंच है। यहाँ पर शोल्डर लेंगे। शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। यहीं से आर्मोल लेंगे। आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच। अभी यहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ टेन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे। अभी यहाँ पर वन इंच ऊपर मार्क करेंगे और हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी आर्मोल ड्रॉ करेंगे। इस लाइन का हाफ लेना है और यहाँ से बैक का आर्मोल ड्रॉ करना है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रॉ कर लेना है। अभी नेक की मार्किंग करेंगे तो हम बोट नेक बनाएंगे। तो नेक विड्थ में ले रही हूँ फोर इंच और नेक डीप में ले रही हूँ साढ़े तीन इंच, थ्री पॉइंट फाइव इंच। उसके बाद इस तरह से शेप देंगे। अभी cutting करेंगे। सबसे पहले नेक और बैक आर्मोल कट करेंगे। तो इस तरह से हमने cutting कर ली है। अभी हम इसको ओपन करेंगे और इसमें से बैक का पार्ट साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट आर्मोल की cutting करेंगे। तो हमने फ्रंट आर्मोल की cutting कर ली है। अभी हम स्लीव्स की cutting करेंगे। तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। इस फोर फोल्ड की विड्थ हमने टेन इंच की ली है और स्लीव्स की लेंथ सेवनटीन इंच ली है। अब यहाँ पे ओपन साइड से हम तीन इंच पे मार्क करेंगे, थ्री इंच पे, और इस तरह से स्लीव्स का शेप ड्रॉ करेंगे। अभी हम स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सेवन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे और स्लीव्स की cutting कर लेंगे। तो इस तरह से हमने स्लीव्स की cutting कर ली है। अभी यहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। उसके बाद हम स्लीव्स को ओपन करके रखेंगे और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे और इसकी cutting करेंगे। तो इस तरह से हमने स्लीव्स की cutting कर ली है।
अभी बॉटम पार्ट के लिए हमने फैब्रिक को डबल में रखा है। तो ये दो पीस है फ्रंट और बैक के लिए। तो बॉटम पार्ट की लेंथ हमने यहाँ पर थर्टी सिक्स इंच की ली है। लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी इसको हमें फोर फोल्ड करना है। तो इस तरह से हम इसको फोर फोल्ड करेंगे। इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो ट्वेंटी टू इंच की है। अभी इसको एक बार और फोल्ड कर लेंगे। अभी इसके सेंटर पे हमें एक निशान लगाना है। उसके बाद जो निशान लगाया है उससे हमें दोनों साइड में थ्री इंच पे मार्क करना है। अभी लेंथ लेंगे तो सेवनटीन इंच पे निशान लगाएंगे दोनों साइड में। उसके बाद इसको यहाँ पर हम तिरछा जोड़ेंगे। और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर ली है। अब इसको ओपन करेंगे। तो इस तरह से दो पार्ट्स को हमें कट करना है। अभी इसमें से एक पार्ट को हम साइड में रखेंगे, दो पार्ट्स एक फ्रंट का और एक बैक का। तो देखिए अभी इस तरह से हमें इसको स्टिच करना है। इस तरह से किनारियों को मिला के हम स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से ये चारों कलियां अटैच हो जाएंगी। इस तरह से जो जहाँ तक कट है वहाँ से ही हम इसको सिलना स्टार्ट करेंगे। देखिए इस तरह से हमने इसको जोड़ दिया है। तो इस तरह से कट करने के बाद जब हम जब हम इसको जॉइंट करते हैं तो इसका जो लुक है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो कम कपड़े में भी हम इस तरह से घेरा बना सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने इन कलियों को अटैच कर लिया है। नीचे से कलियां कट नहीं करनी है, सिर्फ आधे पे ही कट करनी है। तो देखिए इस तरह से इसका फ्लेयर्ड लुक आएगा पहनने के बाद।
अभी हम stitching करेंगे तो हमने फ्रंट का पार्ट लिया है, तो नेक के लिए हमने नेक के शेप की स्ट्रिप ली है, इसे इसके ऊपर उल्टा रख के स्टिच करेंगे। सेम इसी तरह से दूसरे पार्ट के लिए भी हमने नेक के शेप की स्ट्रिप ली है, इसे भी हम इसके ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे और कट्स लगाने के बाद हम इसको अंदर की तरफ फोल्ड करके टॉप स्टिच लगाएंगे। सेम इसी तरह से दूसरे पार्ट में भी हमें कट्स लगाने हैं और स्ट्रिप को अंदर की तरफ फोल्ड करना है। तो इस तरह से हमने नेक बना लिया है। अभी दूसरे पार्ट को इसके ऊपर उल्टा रख लेंगे और शोल्डर्स अटैच कर लेंगे। तो हमने शोल्डर्स अटैच कर लिया है। अभी हम स्लीव्स को अटैच करेंगे तो स्लीव्स को हम शोल्डर के ऊपर उल्टा रखेंगे और इसे स्टिच कर लेंगे और स्लीव्स के बॉटम को डबल फोल्ड कर देंगे। तो हमने दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अभी टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच करेंगे। तो टॉप पार्ट को हमें बॉटम पार्ट के ऊपर उल्टा रखना है और इसे स्टिच कर लेना है। तो हमने दोनों पार्ट्स को अटैच कर लिया है। उसके बाद हम इसको उल्टा करके दोनों साइड से फिटिंग करेंगे और बॉटम को डबल फोल्ड कर देंगे।